तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे sparsh pension portal में बिना लॉगिन हम क्या-क्या कर सकते हैं। देखिए, दो चीज़ें होती है जब हम sparsh pension portal को ओपन करते हैं। एक हमारे पास लॉगिन पैनल होता है, वहाँ पे क्लिक करेंगे, लॉगिन करेंगे तो वहाँ से हम अपना डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि हमारा PPO हो गया, Corrigendum PPO हो गया, या फिर आपका इंटाइटलमेंट हो गया, फॉर्म 16 हो गया। तो ये जब हम, मैंने आपको बताया था कि फॉर्म 16 डाउनलोड करके आप आईटीआर में फाइल कर सकते हैं और सभी पेंशनर्स को फाइल करना भी चाहे, चाहे वो टैक्स कैटेगरी में आते हो या नहीं आते हैं, उन्हें अपना आईटीआर फाइल करना चाहिए। उसका बड़ा ही फाइनेंशियल बेनिफिट्स है, आपको बैंक से मिलता है। एनीवे, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि sparsh pension portal में आप लॉगिन नहीं करते हैं तो बिना लॉगिन हम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं और सब कुछ प्रैक्टिकली बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, इसलिए वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और देखिए, OROP3 अभी कोई लागू नहीं हुआ है, कोई नोटिफिकेशन नहीं है, तो अभी हम फिलहाल उस पर ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे। और अभी जो हमारे पास पेंशन आने वाला है वो रेगुलर पेंशन है, इसलिए अपना Life Certificate अपडेटेड रखिए। फिलहाल sparsh pension portal को सीखिए, क्योंकि नहीं चाहते हुए अब sparsh pension portal आ ही गया है, तो इसको अच्छे से समझना ये हमारी जिम्मेवारी है। तो चलिए हम कोशिश करते हैं और एक बार इसको सब कुछ प्रॉपर वे में समझते हैं। देखिए, sparsh pension portal का ये ऑफिशियल वेबसाइट है जो कि है sparsh dot defence pension dot G O V dot in. ये पहली चीज़ है। अब इसको अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से ओपन करना चाहते हैं या कंप्यूटर से या लैपटॉप से, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जस्ट एक नया टैब ओपन करना है। उसके बाद आपके सामने गूगल ऐसे ओपन हो जाएगा, इस पर आपको बस स्पर्श टाइप कर देना है। जैसे ही टाइप करेंगे देखिए फर्स्ट वेबसाइट आपके सामने आ गई है। ये जो फर्स्ट लिंक है ना, बस इसी पे आपको क्लिक करना है, आपका sparsh portal ओपन हो जाएगा लाइक this. ये देखिए sparsh pension portal ओपन हो गया। सबसे पहले जैसे ही, अ, sparsh pension portal ओपन होता है तो आपके सामने ना ये अलर्ट मैसेज आता है, to know your identification, life certificate और माइग्रेशन स्टेटस, क्लिक here. तो ये वाला जो अलर्ट मैसेज है ना, ये आप सभी को आएगा, बस यहीं पर क्लिक करना है। अब ध्यान रखना यह है कि मैंने अब चूंकि आपको बताया कि बिना लॉगिन किए भी आप बहुत सारी चीज़ें परफॉर्म कर सकते हैं, तो आज मैं आपको sparsh pension portal login नहीं करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में लॉगिन करके भी दिखा दूंगा। और एक चीज़ आपसे कहना चाहूँगा बीच में कि अगर अभी तक आपने ATH India channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए, सो that ऐसे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको हमेशा मिलते रहे। और हमारी कोशिश है कि आपको सही और सटीक जानकारी शेयर करें और साथ ही sparsh pension portal आपको खुद से चलाना आ जाए। तो चलिए, ये देखिए sparsh pension portal में अब आपके सामने ये जो अलर्ट मैसेज आएगा, यहाँ पर जो क्लिक here वाला बटन है ना, बस इसी पे हमें क्लिक करना है। तो एक बार इस पर क्लिक करते हैं। अब देखिए ये यूनिक आइडेंटिफायर पूछ रहा है और मैंने हर वीडियो में इसके बारे में बताया और ये चेक भी आपको करना चाहिए। देखिए, आप ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आ, हमारा अक्टूबर और नवंबर में जीवन प्रमाण पत्र भरने का टाइम था, पिछले साल की बात कर रहा हूँ 2023 की, उसको PCDA ने, स्पर्श ने बढ़ा करके आपका जून 2024 तक कर दिया था। तो इसलिए किया था कि सात आठ महीने का एक्सटेंशन इसलिए दिया क्योंकि बहुत सारे पेंशनर अपना जीवन प्रमाण पत्र अपडेटेड ही नहीं कर पाए, तो ऐसे में तो उनकी पेंशन रुक जाएगी, फिर दोबारा से इनिशिएट करना बहुत प्रॉब्लम है। तो वो सारे डिटेल्स, सारी चीज़ें आप खुद से बिना स्पर्श में लॉगिन किए चेक कर सकते हैं। वैसे एक सवाल ये भी आता है कि तो लॉगिन करके चेक कर सकते हैं, कर सकते हैं, लॉगिन करके तो आपको सारे ऑप्शन ही मिल जाते हैं, लेकिन किसी कारण से या आपका मन नहीं है लॉगिन करने का, आप बिना लॉगिन किए हुए भी इसे परफॉर्म कर सकते हैं। और प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूँ इसलिए आप इसे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन है, bank account number, personal number, Sparsh का PPO नंबर और ईपीपीओ नंबर। तो चार में से कोई सबसे इजी ऑप्शन क्या होता है, बैंक अकाउंट नंबर, मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। दूसरा हमारा क्या होता है, पर्सनल नंबर। देखिए यहाँ पे ऑप्शन है, स्पर्श का भी PPO नंबर है और ईपीपीओ नंबर है, लेकिन पर्सनल नंबर इजी है इसलिए मैंने यहाँ पर पर्सनल नंबर सेलेक्ट कर लिया। अब बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर हम डाल देंगे। अब ध्यान रहे कि जो आप बैंक नंबर डाल रहे हैं वो 110% सही होना चाहिए। अब दूसरा पर्सनल नंबर हमने डालना है तो हम एक अपना पर्सनल नंबर डाल देते हैं। तो पर्सनल नंबर का मतलब आप समझ ही रहे हैं, जो आपका आईसी, रेजिमेंटल और जीपीएफ नंबर होगा वो डालना होता है। और नीचे में एक कैप्चा कोड का ऑप्शन बन करके आया है। बस ये वाला कैप्चा कोड में कुछ करना नहीं होता, जो चीज़ें लिखी हुई हैं सेम एज इट इज़ आपको लिख देना है। बस ध्यान ये रखिएगा कि जो कैपिटल है उसको कैपिटल में लिखेंगे, जो स्मॉल है उसको स्मॉल में लिखेंगे, तभी वो कैप्चा कोड मैच करता है। तो बहुत बार क्या होता है कि कैप्चा कोड डालना है और स्मॉल को आप कैपिटल में डाल रहे हैं तो दिक्कत होगा, या कैपिटल को स्मॉल में डाल रहे हैं दिक्कत होगा। तो जो है एज इट इज़ आपको डालना है, स्मॉल स्मॉल में, कैपिटल कैपिटल में और नंबर्स वगैरह। ये सारा डालने के बाद नीचे में देखिए एक सर्च बार का ऑप्शन है, बस इस वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करोगे ना, आपका इन्फॉर्मेशन अगर सही होगा तो देखिए आपके सामने इन्फॉर्मेशन आ गई। और ये सबसे सरल और सबसे अच्छा तरीका है अगर आप अपने स्पर्श के बारे में अपना डिटेल्स चेक करना चाहते हैं, अपने जीवन प्रमाण पत्र का डिटेल्स चेक करना चाहते हैं, सब कुछ आपको एक जगह पे मिल जाएगा, वो भी बिना लॉगिन किए हुए। और ये अभी आप प्रैक्टिकली देख भी रहे हैं, तो आप खुद से भी इस चीज़ को ट्राई करें। और मैं हमेशा कहता हूँ कि sparsh pension portal अब खुद से ऑपरेट कीजिए, सो that कि आपको भी सारी चीज़ें समझ आए। सही है। तो अब देखिए यहाँ पर आपको क्या-क्या डिटेल्स मिलता है, एक बार मैं आपको डिफाइन करता हूँ। देखिए मैं शुरू से बता रहा हूँ कि सारी चीज़ें क्या-क्या आती है। वैसे जीवन प्रमाण पत्र का सारा अपडेट आपको यहीं मिल जाता है बिना लॉगिन किए हुए। तो चलिए एक बार जानते हैं क्या क्या डिटेल्स आता है। सबसे पहले आपका जो ओरिजिनल PPO नंबर है वो आपको शो हो जाएगा। उसके बाद आपका नाम, स्पर्श का PPO नंबर, जो स्पर्श का PPO नंबर है वो दिखेगा आपको, आईसी रेजिमेंटल और जीपीएफ नंबर जो अभी आपने ऊपर में डाला था, आधार नंबर आपका, आप उसके लास्ट डिजिट से मिला सकते हैं, पैन नंबर आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा जो आपने अपने रिकॉर्ड ऑफिस में अपडेट कराया है, जो स्पर्श में आपका अपडेटेड है वो यहीं शो होगा। बैंक अकाउंट नंबर जो अभी हमने ऊपर डाला था। सिर्फ दो चीज़ों आपकी पता होनी चाहिए, आपका किस बैंक में पेंशन जा रहा है और आपका अपना आईसी रेजिमेंटल जीपीएफ नंबर क्या है, यानी कि पर्सनल नंबर क्या है, बस वो नंबर आपने डाल दिया, आपका काम हो गया। और यहाँ आपके सामने है सारी चीज़ें। सबसे इंपॉर्टेंट आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट, देखिए यहाँ पर आ रहा है 31 अक्टूबर 2024। 31 अक्टूबर 2024 आ रहा है। इसका मतलब क्या है, हमारा Life Certificate एकदम सुरक्षित है, मतलब अक्टूबर तक सुरक्षित है। अब अक्टूबर में हम लोग एक फिल कर लेंगे, फिर एक साल के लिए बढ़ जाएगा। और Life Certificate जीवन प्रमाण पत्र अपने मोबाइल फ़ोन से खुद से कैसे डालेंगे, हमने सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप बता रखा है। आप सिर्फ मोबाइल फ़ोन का भी इस्तेमाल करके अपना जीवन प्रमाण पत्र भर सकते हैं। और अगर आपके पास बायोमेट्रिक डिवाइस है तो उसको अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करके स्पर्श को डायरेक्ट लॉगिन कीजिए और वैसे कीजिए, तुरंत होता है। जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया, मैंने हर मेथड से आपको करके दिखाया। तो इस बार भी हम लोग होपफुली बायोमेट्रिक डिवाइस यूज़ करेंगे या फिर अब मोबाइल वो देख लेंगे उस टाइम पे जो भी होगा। अब एक से डेढ़ महीने में Life Certificate अपडेट करेंगे ही, तो आपके साथ इसको भी शेयर करेंगे। एनीवे anyway, अब आ रहा है हमारा माइग्रेटेड डेट। आप किस दिन माइग्रेट हुए थे स्पर्श में, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। देखिए स्पर्श में कुछ पेंशनर्स अभी भी ऐसे रह गए जिनका डेटा ही स्पर्श में माइग्रेट नहीं है। तो जिनका डेटा स्पर्श में माइग्रेट नहीं है उनको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उनको ना माइग्रेशन डेट यहीं पे पता चल जाएगा। तो जिनका डेटा स्पर्श में माइग्रेट नहीं है वो चेक करना चाहते हैं, वो भी स्पर्श में आके चेक कर ले, आपको सारी चीज़ें बता देगा कि आपका डेटा माइग्रेट है या नहीं है। माइग्रेटेड रहेगा आपके पास इस तरीके का इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। अगर आपका स्पर्श में डेटा नहीं आया तो आपको लिख देगा कि यू आर नॉट माइग्रेटेड. तो आप समझ जाइए आपका जो काम है, जैसे आज तक पहले बैंक से करते आ रहे थे वैसे इस बार भी आपको बैंक से ही करना है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो यही छोटी छोटी सी चीज़ें जो हमें ध्यान रखनी है। अब देखिए, अब चूंकि देखिए एक चीज़ है कि आइडेंटिफायर हम दो बार डालते हैं तो सेम डिटेल्स जो है ना ये आपको दो बार देगा, वही डिटेल आपको यहाँ पर फिर से दे रहा है माइग्रेशन डेट। फिर जाइएगा नीचे तो ये मतलब तीन तीन बार, ये ना कुछ स्पर्श वालों की तरफ से मिस्टेक है कि तीन बार एक ही डेटा को शो करते हैं, लेकिन ये डेटा आपके पास प्रॉपर वे में आता है, यानी कि ओरिजिनल PPO नंबर, नाम, स्पर्श का PPO number, IC regimental GPF number, Aadhaar number, PAN number, mobile number, bank का account number, identification due date और माइग्रेशन डेट। ये इतनी चीज़ें आपको डेटा डिस्प्ले कर देता है sparsh pension portal बिना लॉगिन किए हुए। बस अपने दो आइडेंटिफायर सेलेक्ट करके आप डाल सकते हैं। सारा कुछ आपने प्रैक्टिकली देखा तो मुझे लगता है कि आप एक बार खुद से ट्राई ज़रूर करेंगे कि आपका प्रॉपर डेट क्या दे रहा है, प्रॉपर डिटेल्स क्या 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 आ रहा है वो आप चेक करेंगे। और वैसे इसके पहले के वीडियो में देखिए हमने एक टेबल बना करके बताया था कि O R O P three table से समझिए कि किस रैंक को कितना फ़ायदा होगा। मतलब सिपाही से लेकर के ऑनरेरी Captain तक का हमने बताया हुआ है कि क्या उनका पेंशन टेबल में बेनिफिट आएगा। और याद रखिएगा ये जो O R O P three का टेबल है ये एक्सपेक्टेड वैल्यू में बार बार कहता हूँ, देखिए क्योंकि ओ आर ओ पी के बहुत सारे टेबल दिखाए जाते हैं, बहुत सारे टेबल न्यूज़ में चलते हैं, लेकिन सारे टेबल्स अभी स्टैंडर्ड नहीं है और ये टेबल भी स्टैंडर्ड नहीं है जो मैंने आपको दिखाया, लेकिन ये एक्सपेक्टेड वैल्यू पे है जो हमने रिसर्च किया है। तो अप्रॉक्सीमेटली जो ओ आर ओ पी थ्री का बेनिफिट आपको मिलेगा वो कुछ इसी टाइप का मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल हो, किसी भी टाइप का क्वेश्चन हो, क्वेरीज हो, आपको पता है नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एक चीज़ और देखिए, ओल्ड पेंशन स्कीम को भी लेकर के बहुत सारे न्यूज़ और बहुत सारे र्यूमर्स आते हैं, तो मैंने पहले ही आपको बता दिया देखिए वीडियो में कि पुरानी पेंशन व्यवस्था जो है वो कभी लागू हो ही नहीं सकती। और ये ऐसा मैं पूरी जिम्मेवारी के साथ क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारा रीज़न है। इवन जो सरकारी खजाना है उस पर भी असर पड़ेगा। तो मैंने हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप लिया है कि अब कितना भी हम बोलते रह जाए कि ओल्ड पेंशन स्कीम लाओ लाओ, वैसा कुछ होगा नहीं, आएगा वही न्यू पेंशन स्कीम में भी। उसमें अगर सरकार कुछ थोड़ा सा ध्यान दे तो उस पर वो कुछ चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम वो लाने के मूड में नहीं है और आएगा भी नहीं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको ध्यान रखना चाहिए। ओ आर ओ पी थ्री भी मैंने आपको बता दिया, अभी कोई नोटिफिकेशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसलिए ओ आर ओ पी थ्री पर अभी डिस्कशन करना बिल्कुल बेकार होगा। और अपना जो अपना डी ए डी आर जुलाई 2024 से लागू हुआ है, जो बढ़ा है पेंशन में, वो भी अभी नहीं मिल रहा है। जो स्टैंडर्ड आपका जो पेंशन है वही दिया जा रहा है। जब आपको इसका बेनिफिट मिलेगा हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। लेकिन अभी पेंशन को बहुत फ़ायदा हो गया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस बनते हैं और सभी लोगों को ऐसा लगता है कि पेंशनर को बहुत ज़्यादा कुछ मिल रहा है, लेकिन असल धरातल पर क्या है ये हम लोगों से छुपा नहीं है। तो एनीवे, जो सटीक इन्फॉर्मेशन होगी, जो सही जानकारी होगी, वही हम आपके साथ शेयर करेंगे। मेरी कोशिश ये है कि आप sparsh pension portal चलाना सीख लीजिए। हमारे जितने भी पेंशनर्स हैं, चाहे उन्होंने हमें सब्सक्राइब किया या नहीं किया, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। तो फिलहाल आप sparsh pension portal को अच्छे से ऑपरेट करना सीख लीजिए, किसी पेंशनर को कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए, यही हमारी कोशिश है। तो फिलहाल मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए सलाम, दुआ और प्रणाम, सत श्री अकाल। कीप वॉचिंग, कीप स्माइलिंग, अपना और अपने साथ सबका ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।